नमस्कार प्यारे साथियों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और देखिए साथियों, हम आपको deled 1st semester के लिए मैथ करा रहे थे, जिसमें आपका चैप्टर नंबर थ्री चल रहा है। और इस चैप्टर की आज एक्सरसाइज की शुरुआत हो रही है। तो आज एक्सरसाइज के सभी क्वेश्चन यहाँ से आज से स्टार्ट हो जाएंगे आपके होने। तो आपको सभी प्रॉपर नोट्स के माध्यम से आपको सभी जो क्वेश्चंस हैं उनको मैंने सॉल्यूशंस आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। हम आपको पूरा समझाएंगे साथ ही साथ में, और आपको किस तरीके से पेपर में जाकर के लिखना है ये सब कुछ आपको बताया जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए साथियों, ये आपका deled 1st semester और इसमें आपका जो मैथ का थर्ड चैप्टर है उसका जो पहला क्वेश्चन आपको दिया गया है बुक में, वो आपका क्वेश्चन है कि पूर्ण संख्याओं में गुणा के गुण कौन-कौन से हैं समझाइए। तो कौन-कौन से हैं ये मैंने आपको यहाँ पे प्रॉपर नोट्स के माध्यम से प्रोवाइड करा रहा हूँ मैं। देखिए तो यहाँ पर इसका जो इसी तरीके से पेपर में सॉल्यूशन लिखने जाओगे तो आपको वहाँ पर आपको इस तरीके से ही लिखना है। तो वहाँ पे पूरा आपको नहीं समझाना है, आपको सीधा शॉर्ट में आप चाहें तो वहाँ पे लिख सकते हैं। अगर मान लीजिए दो नंबर में आता है तो इतना लंबा नहीं लिखना है, मैंने यहाँ पे आपको समझाया हुआ है इसलिए मैंने इसको सही तरीके से पूरे तरीके से लिखा हुआ है। तो देखिए पहला जो है इसमें आपके पाँच से छः पॉइंट हैं, तो वही आपके नियम से आपको बताने हैं। जैसे पहला है गुणन का संवर्ग प्रगुण, इसे हम इंग्लिश में क्लोजर प्रॉपर्टी बोलते हैं। इसमें आप देखेंगे यदि ए और बी, यदि ए और बी दो पूर्ण संख्याएं हों, तो पूर्ण संख्याएं कैसी होती हैं, तो मैंने बताया था जो नेचुरल नंबर्स होते हैं उनमें अगर हम जीरो को भी इंक्लूड कर देते हैं तो वो आपके होल नंबर बन जाते हैं। कैसे नंबर बन जाते हैं, होल नंबर बन जाते हैं। यानी ये जीरो से स्टार्ट होकर चलेगा, वन टू इस तरीके से चलेगा, वन टू थ्री फोर इस तरीके से चलेगा। ठीक है, तो इस तरीके के नंबर्स आपको देखने के लिए मिलेंगे किसमें, पूर्ण संख्याओं में आपको देखने के लिए मिलेंगे। तो यहाँ पे दो पूर्ण संख्याएं ए और बी, और अगर इनका हम आपस में गुणा कर दें, ठीक है, इनका अगर हम आपस में गुणा कर दें, जैसे ए लिया बी लिया और इन दोनों को हम गुणा कर दें तो बराबर में जो सी संख्या जो गुणनफल के रूप में प्राप्त होती है, इसको भी एक ये जो संख्या निकलेगी वो भी एक पूर्ण संख्या निकलेगी। यही इसका नियम है। कैसी होती है, सदैव ये सी भी पूर्ण संख्या होती है। यही आपको लिखना होता है कि अगर दो हम पूर्ण संख्याओं को लें, जैसे इस तरीके से आप लिख सकते हो, यदि हम दो पूर्ण संख्याओं को लें और उनका आपस में गुणा करें तो जो उनका गुणनफल होता है वो संख्या भी आपकी कैसी होती है, वो संख्या भी आपकी पूर्ण संख्या होती है। वही चीज़ आपको लिखनी है। देखिए एग्जाम्पल के माध्यम से मैंने अच्छी तरीके से आपको समझाया हुआ है। आप देखिएगा जैसे हमने इसमें क्या करा, कि पहले एक पूर्ण संख्या तीन मान ली, जैसे ए एक पूर्ण संख्या बराबर तीन, यानी ए एक पूर्ण संख्या है जिसको हमने तीन मान लिया, और बी एक पूर्ण संख्या जिसको हमने वैल्यू उसकी चार मान ली है। अब तब हम देखेंगे दोनों का जो गुणनफल होगा, यानी ए और बी का गुणनफल होगा, और उससे जो गुणनफल आएगा सी, वो भी एक पूर्ण संख्या होगी, ऐसा हम देखेंगे। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है पूरा ए इंटू बी बराबर में सी, तो तीन और चार का हमने मल्टीपल करा, यानी सी की वैल्यू आई बारह, बारह वैल्यू आई तो ये बारह क्या है, एक पूर्ण संख्या है। सी भी एक कैसी निकल के आई, एक पूर्ण संख्या हमारी निकल कर आई, ठीक है। तो ये नियम आपका हो जाता है, ठीक है। दूसरा नियम देखिएगा इसी में, तो ये आपका नियम है गुणन का क्रम विनिमय नियम। तो क्रम से ही आपको पता चल रहा है कि क्रम से संबंधित है। जैसे मान लो कि फर्स्ट नंबर पे कोई आया, फिर सेकंड नंबर पे कोई आया, कोई थर्ड नंबर पे आया, ऐसे मान लो कुछ नंबर्स आपके लिखे हुए हैं, तो उनका क्रम चेंज करना। जैसे ये फर्स्ट सेकंड की बात कर लें तो पहले सेकंड को कर देना, ठीक है, फिर फर्स्ट को कर देना, तो इनसे कोई इम्पैक्ट पड़ता है कि नहीं पड़ता है, तो इसके रिगार्डिंग ही ये क्वेश्चन होने वाला है, ये आप समझ सकते हो, एक लॉजिकल चीज़ है। तो इसे कम्यूटेटिव लॉ बोलते हैं। इसमें देखिएगा ए और बी कैसी हमने मानी, दो ये आपकी पूर्ण संख्याएं हैं, ओके। तो ए और बी को मल्टीपल करो, बराबर में बी और सी को मल्टीपल करो, तो ये दोनों कैसी रहेंगी, बराबर रहने वाली हैं। तो यही इनका क्रम विनिमय नियम होता है। क्यों? क्योंकि पहले जो ए नंबर था इंटू में बी मल्टीपल कर रहा था, अब की बार हमने क्या करा कि बी को पहले लिया और ए को बाद में लिया, अब इनका मल्टीपल करके दिखाया, तो ये दोनों के जो मल्टीपल निकल के आएंगे वो कैसे रहेंगे, समान रहेंगे हमेशा। तो इसलिए हमको अब इसमें देखिए एग्जाम्पल के माध्यम से मैंने आपको समझाया अच्छी तरीके से। जैसे ए का वैल्यू हमने तीन मान लिया, बी का चार मान लिया, और इस तरीके से जो हमारा जो नियम कहता है कि जो आपका क्रम विनिमय नियम होता है, तो उनमें हम ए और बी का मल्टीपल करें, बराबर में बी और ए का मल्टीपल करें, दोनों के वैल्यू समान आने चाहिए। देखिए यहाँ तीन इंटू चार का मल्टीपल करा और यहाँ चार इंटू तीन का मल्टीपल करा, तीन चौका बारह करो या चार तीन बारह करो, आपके दोनों की वैल्यू बराबर ही आएगी। तो इसलिए अगर इनका क्रम उलट दे देंगे हम, फिर भी कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। किसमें, ये सब, सब कुछ चल रहा है गुणा को, गुणा के रिगार्डिंग, यहाँ ना कोई भाग है, ना घटाया है, ना जोड़ है, ऐसा कुछ नहीं है, केवल गुणा के ऊपर प्रॉपर्टीज ये आपकी काम कर रही हैं, ठीक है। तो अभी यहाँ पे अन्य कोई आपको नहीं बताया गया है। अब आगे देखिए तीसरा नियम देखिएगा। तीसरे नियम में ये कह रहे हैं कि जो शून्य का गुणन गुण यानी एग्जिस्टेंस ऑफ जीरो आइडेंटिटी इसे बोलते हैं इंग्लिश में। यदि ए एक कैसी मान ली, एक पूर्ण संख्या है, तो इसमें क्या होता है नियम कि अगर ए को हम जीरो से मल्टीपल करें या जीरो को ए से मल्टीपल करें, बराबर में हमको मिलना कितना है, जीरो ही मिलना है। तो क्या ये चीज़ सही है या ये सही नियम है? तो देखते हैं, अर्थात किसी पूर्ण संख्या पूर्ण संख्या और शून्य का गुणनफल हमेशा कैसा मिलेगा, आपको शून्य ही मिलेगा। तो माना ए बराबर वैल्यू तीन मान ली, तो ए का हम जीरो में मल्टीपल करें या जीरो का ए में मल्टीपल करें तो बराबर हमको जीरो ही मिलता है। तो मैं ए का मान रख देंगे हम इसमें, तो थ्री इंटू में जीरो बराबर में जीरो इंटू थ्री बराबर में जीरो, तो जीरो ही मिलेगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हो ये सभी जीरो बन जाएंगे, ये भी जीरो ये भी जीरो, समझ रहे हो। तो ये नियम आपका फॉलो करता है और ये पूरा नियम यहाँ पे मान्य आपका है गुणा के ऊपर, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, चौथा कह रहे हैं गुणनफल का तत्समक अवयव, एग्जिस्टेंस ऑफ मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। तो यहाँ का गुणा का जो तत्समक अवयव है उसमें क्या होता है कि इसमें आपका जो ए है वो आपकी एक पूर्ण संख्या है, और जब इसमें हम एक से मल्टीपल कर देंगे, ठीक है, एक से मल्टीपल कर देंगे तो ए इंटू में वन करें या वन इंटू में ए करें तो बराबर में हमको ए ही मिलेगी, यानी वही संख्या हमको लौट के मिल जाएगी। ऐसी कोई पूर्ण संख्या जिसमें अगर हम वन से मल्टीपल करें तो वही संख्या हमको प्राप्त हो जाती है। तो इसे ही बोलते हैं गुणनफल का तत्समक अवयव का नियम, यानी एग्जिस्टेंस ऑफ मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। अब यहाँ पे देखिएगा एक, अब देखो लिखा हुआ को गुणन का तत्समक अवयव कहते हैं, अर्थात यदि किसी संख्या यानी पूर्ण संख्या में एक का गुणनफल किया जाए तो वही संख्या हमको लौटकर वापस मिल जाती है। तो जैसे कि एग्जाम्पल के लिए पाँच इंटू एक कर दो या आप बारह इंटू एक कर दो तो भी बराबर में एक बारह ही मिलेगा। आप तीन सौ पंद्रह इंटू में एक कर दो फिर भी आपको तीन सौ पंद्रह ही मिलेगा। यानी कि अगर हम आ, किसी भी संख्या में एक से मल्टीपल करेंगे तो हमको वही संख्या वापस लौट के मिल जाती है। इसे ही हम बोलते हैं गुणनफल का तत्समक अवयव। ओके, आशा करते हैं अब आपको समझ में आ गया होगा। नंबर नंबर पाँच देखिएगा, ठीक है। तो इस पाँच नंबर में देखिए क्या कहा हुआ है कि गुणन संक्रिया का सहचर नियम यानी एसोसिएटिव लॉ, यानी तीन संख्याएं हमने ली, तीन पूर्ण संख्याएं ली और तीन पूर्ण संख्याओं को इस क्रम में आप देख सकते हो रखना है आपको। किस क्रम में, तो देखिए पहले हम क्या करें कि ए फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर का मल्टीपल कर लें, इंटू में फिर थर्ड नंबर का मल्टीपल करें, या हम क्या करें कि फर्स्ट नंबर का मल्टीपल पहले ना करने से पहले हम बी इंटू सी यानी थर्ड और सेकंड का मल्टीपल कर लें। तो ये सभी संख्याएं ए बी सी या इस तरीके से कर लें, फिर भी इन सभी की वैल्यू कैसी आएगी, सभी की समान आएगी, ठीक है, यही कहता है। तो आप देखिए यहाँ पे नियम आपका पूरा मान लिया गया है। यहाँ पे देखिए ए का वैल्यू हमने दो माना, बी का तीन और सी का आपका चार। अब इसी में सीधा हम पुटअप कर देंगे तो ये आपका देखिए पूरा लिखा हुआ है, जैसे ए और बी का मल्टीपल करो बाद में सी का मल्टीपल कर दो, या पहले ए का मल्टीपल ना करके आप बी और सी का मल्टीपल कर दो, फिर ए का मल्टीपल कर दो। तो देखिए यहाँ पर दो और तीन और यहाँ पे चार मल्टीपल कर रहा है, तो पहले हम क्या करेंगे, दो तीन का मल्टीपल कर देंगे। दो तीन का मल्टीपल कितना हो गया, छः, दो तिया छः, फिर हम चार का मल्टीपल करेंगे। इसी प्रकार से आप देख सकते हो दो का मल्टीपल यहाँ हम बाद में करेंगे, पहले हम किसी का करेंगे, हम तीन और चार का मल्टीपल करेंगे। तो तीन और चार का मल्टीपल करा बारह हो गया, ठीक है। अब दो का मल्टीपल होना था, ये हो गया कितना, ये चौबीस हो जाएगा, दो या छः, छः चौका चौबीस, इस तरीके से। तो आप फिर इनका छः चौक चौबीस, ये चौबीस बन जाएगा आपका, बारह दूनी चौबीस, ये बन गया आपका, ये चौबीस था ही। तो आपका इस पर भी नियम फॉलो करता है, यानी जो आपका यहाँ पे नियम हो गया ये इस पर भी फॉलो करता है। जो नियम है आपका गुणन संक्रिया का सहचर नियम यानी एसोसिएटिव लॉ है, ये आपका काम करता है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर छः, सॉरी पॉइंट नंबर आपका छः देखिएगा, गुणन संक्रिया का योग पर वितरण प्रगुण नियम, यानी distribution law of multiplication over the addition. यानी यहाँ पर आपको ये चीज़ मोटी मोटी पता चल रही है कि यहाँ पे प्लस की बात हो रही होगी और मल्टीप्लाई की बात हो रही होगी। तो देखिए तीन आपके हमने संख्याएं मान ली और तीनों संख्याओं को किस तरीके से रखना है। तो ए संख्या आपका मल्टीपल कर रही है बी प्लस सी में, बी प्लस सी में, यानी ये आपका जो देखिए ये गुणा है, गुणा की संक्रिया का हम प्लस वाले नियम पर फॉलो कर रहे हैं, यानी डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। आप देखो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लॉ मल्टीप्लिकेशन और ओवर द एडिशन, यहाँ मल्टीप्लिकेशन के लिए आपको मल्टीप्लाई का साइन दिखाई दे रहा है, एडिशन के लिए आपको प्लस का साइन दिखाई दे रहा है, और इस फॉर्मेट में आपको रखना है। अब यहाँ पर क्या है, इसका मतलब क्या हुआ, तो इसका मतलब ये हुआ कि ए का मल्टीप्लाई पहले तो आप बी में करोगे, ए का मल्टीप्लाई पहले बी में करोगे, फिर प्लस का साइन लगाओगे, फिर आप ए का मल्टीप्लाई सी में करोगे, यही तो नियम है ना। तो ए और बी का मल्टीपल कर लो, प्लस लगाओ, फिर ए और सी का मल्टीपल कर लो। इसे गुणन संक्रिया का योग पर वितरण नियम कहते हैं, ठीक है। तो इनको हमने क्या करा, इनको हमने वितरण कर दिया, इनको मतलब इनको बराबर इनको बांट दिया। इसको पहले ए का हमने मल्टीपल बी में कर दिया, फिर बी का हमने ए का मल्टीपल फिर हमने सी में कर दिया, तो बराबर इन दोनों को साथ इसको बांट दिया है, ठीक है। इसी तरीके नियम मान लीजिए, इसका आप एग्जाम्पल मान लीजिएगा। तो ए वैल्यू दो मानी, बी की वैल्यू तीन मानी, सी की वैल्यू हमने चार मानी, और इस नियम में जो इन्होंने दिया है इसी में रख देंगे सीधा। तो ए और कोष्टक में बी प्लस सी, ए अब इसमें क्या होगा कि ए बी में मल्टीपल कर लेगा, यानी ए और बी का मल्टीपल, फिर ये जो ए है वो सी में मल्टीपल कर लेगा, तो और सी और ए का मल्टीपल हो जाएगा। तो वही चीज़ यहाँ पे नीचे देखोगे आप, तो दो का आपको पहले मल्टीपल तीन में करना है, दो का मल्टीपल पहले कितने में करना है, तीन में करना है, फिर दो का आपको चार में करना है, ये वाला दो का आपको चार में करना है। देखिए दो का तीन में मल्टीपल करा, दो का चार में मल्टीपल करा, इन दोनों को जोड़ दोगे तो इधर का भी आपको फोर्टीन देखने के लिए मिलेगा, इधर का भी फोर्टीन आपको देखने के लिए मिलेगा, तो दोनों आपका फोर्टीन फोर्टीन हो जाएगा। तो ये नियम आप जान सकते हो, ठीक है।
अब इसका जो गुणन संक्रिया का और जो नियम है वो आपका शायद ये लास्ट नियम है, देखते हैं एक बार। गुणन संक्रिया का घटाने पर वितरण नियम, तो घटाने पर क्या है, अभी हमने एडिशन पे किया था, तो जहाँ एडिशन करा था वहाँ पर माइनस का साइन रख देंगे और उसमें कोई भी अंतर नहीं है। तो distribution law of multiplication over the subtraction, तो यहाँ पे देख सकते हो तीन संख्याएं लेंगे, पूर्ण तीन संख्याएं लेंगे और इस फॉर्मेट में उन संख्याओं को हम पुटअप कर देंगे। ठीक है, तो देखिएगा यहाँ पे मैंने तीन संख्याएं मानी हुई हैं और तीन संख्या मानने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे ए का वैल्यू दो, बी का वैल्यू तीन, चार, सी का वैल्यू चार और इसी में आपको रख देना है। तो आप देख सकते हो इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करेंगे और इस तरीके से इस नियम को लगा देंगे, वैल्यू आ जाएगी माइनस का दो। ठीक है, तो इस तरीके से आप इनको कर सकते हो। ये पहला आपका क्वेश्चन नंबर वन हुआ आपका। ठीक है, अगले क्वेश्चन को मैं नोट्स के माध्यम से आपको ज़रूर से प्रोवाइड करा दूंगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा है, अच्छा लगा तो ज़रूर से अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताइएगा ताकि वो जुड़ सकें और अच्छे से अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रख सकें। Okay, thank you.